Hello friends, welcome to Sushma's craft and creation channel. Friends, आज मैं आपको ये अर्दन पॉट पे वर्क करके इनको कैसे डेकोरेटिव बना सकते हैं वो सिखाऊँगी। ये पॉट्स रसमलाई या कर्ड लेते हैं तो मिलते हैं। तो मैंने इन पॉट्स को साफ करके इनको सबसे पहले कलर कर लिया। आप अपने मनपसंद कलर कर सकते हैं। मैंने इन्हें फेविक्रिल के कलर्स के साथ पेंट कर लिया है और फिर उसको सुखा लिया। अब पेंटिंग तो सब करना सिखाते हैं, जो फाइन पेंटिंग कर सकता है वो उसको पेंटिंग करके इसको डेकोरेट कर सकता है, जो कुछ आर्टिकल चिपका के इस पे लगा सकता है उसके साथ भी ये बहुत अच्छे से डेकोरेट हो जाते हैं। लेकिन मेरे पास बहुत से मोटिव पड़े हैं जो मैं आपको सिखाती हूँ क्रोशिया और शटल के, तो मैं उन लेसेस को इसके ऊपर ग्लू से चिपका के आपको ब्यूटीफुल से पॉट्स बनाना सिखाऊँगी। अब इन पॉट्स में मिट्टी भर के आप, जैसे मैंने ये प्लांट लगाया है, इस तरीके से प्लांट्स लगा सकते हैं। तो ये अंदर रखने के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल डेकोर्स बन जाते हैं। तो आई होप आपको मेरा ये वीडियो भी पसंद आने वाला है। तो मैं आपको बताऊंगी कि ये मैं किस तरीके से वर्क कर रही हूँ। पेंट करने के बाद मैंने इसके ऊपर ये वाली लेस लगाई है। ये लेस आपको याद होगा मैंने वीडियो नंबर 467 में शटल वर्क में सिखाई थी। इसमें बीड्स भी ऐड किए हुए थे। तो ये बहुत ब्यूटीफुल लेस बनती है। तो इसको मैं ग्लू के साथ चिपकाती हूँ। मोरओवर अगर आप इसको थोड़ा सा और डेकोरेटिव बनाना चाहते हैं तो इसके नीचे आप कुछ थोड़ा थोड़ा पेंट करके भी इसको बना सकते हैं। तो ये देखें, मैंने इसको पेंट करके बनाया है। इसके दोनों तरफ मैंने थोड़े थोड़े पेंटिंग भी की है रेड कलर के साथ। और ये जो मेरा शटल का मोटिफ है इसको मैंने वीडियो नंबर 533 में आपको सिखाया था। ये मोटिफ भी मेरे पास बना पड़ा था, इसको मैंने इसके ऊपर चिपका दिया ग्लू के साथ। और दो मैंने सेम बनाए हैं, ये देखें, ये दोनों मेरे पास बने पड़े थे, ये दोनों मैंने सेम बनाए हैं। पेंटिंग के साथ भी इसको डेकोरेट कर सकती हूँ, थोड़ा सा और ग्लिटर ऐड कर सकती हूँ। इवन आप ग्लिटरिंग कलर्स भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी मार्केट में मिल जाते हैं। तो ये यूनिक आइडिया है कि आप अपने क्रोशिया और शटल के वर्क के साथ भी इनको डेकोरेट कर सकते हैं। ये देखें, ये मेरा क्रोशिया का बना हुआ मोटिव था, उसको भी मैंने इसके ऊपर चिपका दिया है। और ये जो बीच में मैंने इसके प्लास्टो मिरर भी लगाया है ताकि ये थोड़ा सा ग्लिटरिंग बने। तो इस तरीके से आप न्यू आइडियाज़ लेके अपने मोटिव्स को बना सकते हैं। इसके ऊपर हम ये जॉनसन बर्ड जो है इसके साथ बड़े अच्छे से डॉट्स बना सकते हैं जो एक जैसे बनते हैं। तो मैं इसको कलर में डिप करके इसके ऊपर डॉट्स लगाती जाऊंगी। इसी तरीके से आप फ्लावर्स भी बना सकते हैं।
इस तरीके से इन पॉट्स को डेकोरेट कर सकते हैं। अब ये देखें, ये वाला जो पॉट है इसके ऊपर मैं ये वाली लेस लगाने जा रही हूँ ऐसे, पर ये पूरी नहीं है, ये थोड़ी सी कम है। ये लेस मैंने आपको शटल वर्क में 503 में बनानी सिखाई थी, तो आप वहाँ से भी इसको देख सकते हैं। या आपके पास भी ऐसे ही कुछ बची खुची लेसीज, या आप जैसे आर्ट का काम करते हैं तो आपके पास अगर क्रोशिया और शटल के कुछ मोटिव बने हैं तो आप इनको इसके ऊपर चिपका सकते हैं। तो इसको चिपकाने के लिए मैंने ग्लू गन का इस्तेमाल करना है। ये देखिए, ये ग्लू गन है, इसको मैंने ऑन किया है। ये जहाँ पे भी मैंने इसको चिपकाना है वहाँ से इसको यूँ शुरू करूँगी। देखिए, इसकी बैक पे इससे हल्के हल्के से डॉट लगाऊंगी। अब इसको यहाँ से भी आपने शुरू करना है, बिल्कुल वहाँ से इसको ऐसे चिपकाते रहेंगे, ये देखिए इस तरीके से थोड़ी थोड़ी चिपकाते जाएं और फिर उसको दोबारा से यूं गम लगाते जाएं। आप सिंपल जो आपको फेविक्विक या फिर, अ, कोई और, उम, चिपकाने वाली मटेरियल मिलता है, आप उससे भी चिपका सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आपको इसके लिए ग्लू गम, गन की ही ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए, आप एक साथ इसमें गम ना लगाएं। तो ये देखिए, ये कितना ब्यूटीफुल हमारा बना है। ये मेरे पास एक और बना पड़ा है, ये वीडियो नंबर 166 में मैंने ये बनाना सिखाया था, आप इसे भी वहाँ से देख सकते हैं। तो इसको मैं इसके ऊपर चिपकाऊं।
तो ये देखें, ये मैंने एक प्लास्टो मिरर लिया, इसको मैं यहाँ पे सेंटर में चिपका दूँगी पहले, ऐसे। अब इसके ऊपर ये हमने चिपकाना है, इसको भी ग्लू के साथ चिपकाना है। बहुत इजी है, आपके आइडियाज़ हैं, क्योंकि मेरे को यही काम ज़्यादा अच्छा लगता है तो मेरे पास ये बहुत से मोटिव पड़े हैं तो मैं रोज़ सोचती रहती हूँ कि इनको मैं किस तरीके से यूज़ करूँ ताकि ये मेरे यूज़ भी हो जाए और घर में लग पड़े हुए हमारे डेकोर्स अच्छे भी लगें। तो इस तरीके से मैं इनको बनाती हूँ। तो आई होप आपको मेरा ये आज का ट्यूटोरियल अच्छा लग रहा होगा और आप भी इस तरीके से ब्यूटीफुल से अर्दन पॉट्स बनाकर अपने घर को डेकोरेट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे ब्यूटीफुल से अर्दन पॉट्स बन के रेडी हैं। आप भी ऐसे ही अगर आपके पास शटल वर्क का या क्रोशे वर्क का बहुत सा काम पड़ा है तो उनको इस तरीके से अपने पॉट्स पे चिपका के ब्यूटीफुल सी लुक दे सकते हैं और अपने ड्राइंग रूम को अच्छे से सजा सकते हैं। तो अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ मैक्सिमम शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much, bye bye.